जय हिंद दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने सिटीजनशिप कवर कर लिया था। इस वीडियो में हम बात करेंगे Fundamental Rights यानी मौलिक अधिकार की। देखिए, संविधान के पार्ट थ्री में और आर्टिकल ट्वेल्व से लेके आर्टिकल थर्टी फाइव के बीच में आता है Fundamental Rights यानी मौलिक अधिकार। और Fundamental Rights को हम बोलते हैं Magna Carta of India. Article twelve से लेके आर्टिकल थर्टी फाइव के बीच में आता है Fundamental Rights. और Fundamental Rights का जो कॉन्सेप्ट है वो बोरो किया गया है यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से। तो यूएसए में जो फंडामेंटल राइट है उसको बिल ऑफ राइट्स बोलते हैं। तो जो यूएसए का जो कॉन्सेप्ट है ये इंडिया में लिया गया है एज Fundamental Rights. और Fundamental Rights जो हैं वो हमारे इंडिया में पॉलिटिकल डेमोक्रेसी को प्रमोट करते हैं, ठीक है। जो पॉलिटिकल डेमोक्रेसी है, लोकतांत्रिक जो स्वतंत्रता है, उसको प्रमोट करते हैं हमारे Fundamental Rights. और स्टेट के ऊपर जो है रिस्ट्रिक्शन लगाते हैं, जैसे जो हमारी एग्जीक्यूटिव बॉडी है, जो एग्जीक्यूटिव है और जो लेजिस्लेचर है, तो ये ऐसा कोई भी नियम ना बना पाएँ जिससे कि हमारे Fundamental Rights का जो है वॉयलेशन हो। तो जो स्टेट की पावर है उसको लिमिट करने का काम करते हैं, ठीक है। तो स्टेट को लिमिट कर रहे हैं, ठीक है, स्टेट की पावर को लिमिट कर रहे हैं। तो Fundamental Rights जो होते हैं वो स्टेट की पावर को लिमिट करते हैं। अब बात करते हैं फीचर्स क्या हैं Fundamental Rights के। तो देखिए, कुछ Fundamental Rights ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ जो है सिटीजन्स को दिए गए हैं, और कुछ ऐसे हैं जो सिटीजन्स के साथ साथ जो फॉरेनर्स हैं या जो कंपनीज़ हो गई, लीगल कॉरपोरेशंस वगैरह हो गए, इन सभी को मिले हुए हैं। और जो हमारे Fundamental Rights हैं वो एब्सोल्यूट नहीं है बल्कि क्वालिफाइड हैं। इसका मतलब ये हुआ कि स्टेट चाहे तो इस पे जो है रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगा सकता है, आपके मौलिक अधिकार पे स्टेट जो है कुछ रिस्ट्रिक्शन लगा सकता है। और जितने भी हमारे Fundamental Rights हैं वो सभी मिले हुए हैं हमको स्टेट के आर्बिट्री एक्शन के अगेंस्ट में। अगर स्टेट कोई भी ऐसा लॉ पास कर रहा है जिससे आपका जो फंडामेंटल राइट है वो वायलेट होता है, तो आप डायरेक्ट जो है सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। तो ये स्टेट का जो आर्बिट्री एक्शन होगा उस पर क्या कर रहा है, लिमिट लगा रहा है, उसको रोक रहा है। और कुछ जो राइट्स हैं वो हमको मिले हुए हैं प्राइवेट इंडिविजुअल्स के अगेंस्ट भी, ठीक है। तो स्टेट के अगेंस्ट तो मिले ही हैं और प्राइवेट इंडिविजुअल्स के अगेंस्ट भी कुछ राइट्स हमको मिले हुए हैं। कुछ राइट्स जो होते हैं वो कैरेक्टर में जो है निगेटिव होते हैं, निगेटिव टाइप के भी राइट्स हमको देखने को मिलेंगे आगे हम जब देखेंगे तो। तो निगेटिव कैरेक्टर के भी राइट हैं और वो क्या करते हैं कि वो लिमिटेशन लगाते हैं स्टेट की अथॉरिटी पे। तो ऐसे अधिकार जो स्टेट की अथॉरिटी को लिमिट कर रहे हैं, स्टेट की पावर को कम कर रहे हैं, उस फंडामेंटल राइट को हम बोलेंगे निगेटिव राइट, ठीक है। वो होगा निगेटिव राइट। तो वो क्या करेगा, स्टेट की पावर को लिमिट करेगा। और जो Fundamental Rights हैं वो जस्टिसिएबल इन नेचर होते हैं, यानी इनका अगर वॉयलेशन होता है तो आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जा सकते हैं, ठीक है। डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट आप जा सकते हैं अगर इनका वॉयलेशन हो रहा है तो। तो जो Fundamental Rights हैं वो जस्टिसिएबल हैं। अब जैसे जो डीपीएसपी है वो not justiciable है, यानी डीपीएसपी का अगर कुछ वॉयलेशन हो तो आप ये नहीं कह सकते कि हम जो है सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, नहीं। लेकिन फंडामेंटल राइट अगर वॉयलेट हो रहा है तो आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं अंडर आर्टिकल थर्टी टू।
उसके बाद जो Fundamental Rights हैं वो सैक्रोसेंट नहीं है या परमानेंट नहीं है, मतलब इमरजेंसी जब लगती है तो Fundamental Rights को जो ख़त्म कर दिया जाता है, तो परमानेंट राइट ये नहीं है। पार्लियामेंट चाहे तो इसको कर्टेल कर सकती है या रिपील कर सकती है, ठीक है। पार्लियामेंट जो है राइट्स को ख़त्म भी कर सकती है, वापस भी ले सकती है, लेकिन ये जो है किसके थ्रू किया जा सकता है, तो इसको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू कर सकते हैं, यानी आर्टिकल 368 में आता है हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, तो संविधान में संशोधन होता है, 368 आर्टिकल में है, तो उसके थ्रू जो है Fundamental Rights को चेंज किया जा सकता है, कर्टेल किया जा सकता है या रिपील किया जा सकता है। और जो हमारे राइट्स हैं उनको इमरजेंसी के टाइम पे, जब नेशनल इमरजेंसी अगर लगती है तो उस टाइम पे जो है राइट्स को ख़त्म किया जा सकता है, एक्सेप्ट एक्सेप्शन यह है कि आर्टिकल 20 और 21 ख़त्म नहीं होगा, ठीक है। इमरजेंसी जब लगेगी तो सारे जो राइट्स हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 जो है वो ख़त्म नहीं होगा। वहीं जो आर्टिकल 19 में आपको छः अधिकार दिए गए हैं वो कब ख़त्म होंगे, जब इमरजेंसी लगे वॉर या एक्सटर्नल एग्रेशन के पे, ठीक है। अगर वॉर की वजह से या एक्सटर्नल एग्रेशन की वजह से जो है इमरजेंसी लगाई जाती है तो आर्टिकल 19 ख़त्म होगा। अगर ऐसे नॉर्मली इमरजेंसी लग रही है तो उस समय जो है आर्टिकल 19 ख़त्म नहीं होगा, ठीक है। आर्टिकल 20 और 21 जो है ये कभी ख़त्म नहीं होंगे, चाहे कोई भी इमरजेंसी लगे, लेकिन आर्टिकल 19 तभी बंद होता है, तभी ख़त्म होता है जब इमरजेंसी वॉर के बेसिस पे लगाई जाए, यानी किसी दूसरे देश के साथ जो है वॉर चल रहा हो तो उस कंडीशन में आर्टिकल 19 को ख़त्म किया जाएगा। उसके अलावा और किसी कंडीशन में आर्टिकल 19 ख़त्म नहीं होगा। और अगर मान लीजिए इंडिया में अगर मार्शल लॉ लग जाता है, जब मार्शल लॉ लगता है तो जो आर्टिकल 32 है, यानी आर्टिकल 32 कहता है कि हम अगर हमारा फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है तो हम डायरेक्ट जो है सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। तो आर्टिकल 32 का जो एप्लीकेशन है वही ख़त्म कर दिया जाता है। तो जब आर्टिकल 32 ही नहीं रहेगा तो बाकी सारे फंडामेंटल जो राइट्स हैं उनके रहने का कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि अगर वायलेशन होगा भी तो आप सुप्रीम कोर्ट नहीं जा पाएंगे। तो जब भी मार्शल लॉ लगेगा तो उस टाइम आर्टिकल 32 को ख़त्म कर दिया जाता है। तो इसीलिए जो बाकी जो राइट्स हैं उनका एप्लीकेशन जो है वही ख़त्म हो जाता है। तो हम बात करते हैं दोस्तों आर्टिकल 12 के बारे में। आर्टिकल 12 जो है वो बात करता है स्टेट की डेफिनेशन, यानी Fundamental Rights में आर्टिकल 12 से लेकर 35 के बीच में जहाँ जहाँ स्टेट जो ये वर्ड आएगा उसका मतलब क्या है। तो आर्टिकल 12 स्टेट की डेफिनेशन में आते हैं एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव ऑर्गन्स, किसके, यूनियन गवर्नमेंट के। एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव ऑर्गन्स आते हैं स्टेट के। और जितनी भी लोकल अथॉरिटीज़ होती हैं, ठीक है, म्यूनसिपैलिटी हो गया, पंचायत हो गया, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड्स हो गए, तो ये सभी जो है स्टेट की इस डेफिनेशन में आएंगे। और भी अथॉरिटीज़ हैं, जैसे कोई भी अगर स्टैट्यूटरी बॉडी है या नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी है, जैसे L I C, O N G C, SAIL, तो ये सभी जो है स्टेट की डेफिनेशन में आएंगे। और स्टेट की डेफिनेशन में प्राइवेट बॉडी भी आएगी। अगर वो प्राइवेट बॉडी अगर वो प्राइवेट बॉडी स्टेट के लिए काम कर रही है तो वो भी आर्टिकल 12 में स्टेट की डेफिनेशन के अंडर आएगी, ठीक है। तो स्टेट की डेफिनेशन में कौन कौन सी बॉडी हो गई, तो यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट की एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव जो भी बॉडीज़ होंगी वो आएंगी। सभी जो लोकल अथॉरिटीज़ हैं जैसे म्यूनसिपैलिटी, पंचायत, ये हो गई, ठीक है। उसके अलावा statutory body, non statutory body हो गई, L I C, O N G C वगैरह। और प्राइवेट बॉडी ऐसी जो कि गवर्नमेंट के अंडर में काम कर रही होगी, वो भी प्राइवेट बॉडी जो है वो इस स्टेट की डेफिनेशन में आएगी। तो ये था आर्टिकल 12। अब बात करते हैं आर्टिकल 13 की। तो आर्टिकल 13 बोलता है कि laws inconsistent with the fundamental rights, यानी ऐसे लॉज जो Fundamental Rights को वॉयलेट करेंगे उस लॉ को सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा, नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर देगा। अगर कोई भी लॉ जो है लेजिस्लेचर बनाता है और वो लॉ आपके Fundamental Rights को वॉयलेट कर रहा होगा तो उस लॉ को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो है नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाएगा। इसी को हम बोलते हैं जुडिशियल रिव्यू की पावर, जुडिशियल रिव्यू। तो ये सुप्रीम कोर्ट को आर्टिकल 13 से मिलती है जुडिशियल रिव्यू की पावर। तो आर्टिकल 13 डिक्लेयर करता है कि all the laws that are inconsistent और in derogation of the fundamental right shall be void, यानी कोई भी लॉ आपके Fundamental Right को वॉयलेट करेगा तो उसको वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाएगा, ख़त्म कर दिया जाएगा। तो यहीं से जो कॉन्सेप्ट आता है जुडिशियल रिव्यू का। तो देखिए जुडिशियल रिव्यू ये वर्ड जो है कहीं भी कॉन्स्टिट्यूशन में इसको डिफाइन नहीं किया गया है, बल्कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा टाइम टू टाइम जो है अपने जजमेंट के थ्रू जो है जुडिशियल रिव्यू के बारे में बताया गया है। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट जो है आर्टिकल 13 में ये वर्ड कहीं नहीं है, या हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जुडिशियल रिव्यू वर्ड जो है वो कहीं नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने अब जजमेंट के थ्रू जो है टाइम टू टाइम इसके बारे में बताया है। अब देखिए जो लॉ वर्ड यूज़ किया जा रहा है आर्टिकल 13 में, उसका मतलब क्या है? तो permanent laws enacted by centre, यानी ऐसे लॉज जो सेंटर जो है इनैक्ट कर रहा है, ले आ रहा है, ठीक है, और टेम्प्रोरी या ऑर्डिनेंस बाय प्रेसिडेंट। तो परमानेंट लॉज हो गए आपके सेंटर के और स्टेट के, और जब प्रेसिडेंट के द्वारा कोई ऑर्डिनेंस पास किया था, यानी जब अध्यादेश जारी किया था प्रेसिडेंट के द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा, तो वो भी जो है इस लॉ के डेफिनेशन में आएगा। उसके अलावा statutory instruments of delegated legislations, executive legislations like order, उसके अलावा कोई भी लेजिस्लेचर के द्वारा ऑर्डर वगैरह जो पास किया जाता है वो भी इस लॉ के डेफिनेशन में आएगा। तो देखिए सुप्रीम कोर्ट ने जो है केशवानंदा भारती केस 1973 में कहा था कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है उसको चैलेंज किया जा सकता है अगर वो आपका Fundamental Right वायलेट कर रहा होगा, और वो Fundamental Right अगर आपका जो है बेसिक स्ट्रक्चर है, तो पार्लियामेंट जो है वो चाहे तो कॉन्स्टिट्यूशन में Fundamental Rights को चेंज कर सकती है, रिपील कर सकती है, लेकिन जो बेसिक स्ट्रक्चर है हमारे संविधान का, केशवानंद भारती केस में यही कहा गया था कि जो बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन है वो जो है बेसिक स्ट्रक्चर ख़राब नहीं होना चाहिए, वो ख़त्म नहीं होना चाहिए उस Fundamental Rights को ख़त्म करने की वजह से, तो आप चेंज कर सकते हैं। तो देखिए सुप्रीम कोर्ट ने इसमें कहा कि अगर मान लीजिए Fundamental Right आपका वॉयलेट हो रहा हो, बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो ख़त्म हो रहा हो, तो उस लॉ को जो है वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाएगा। ठीक है, तो यही पावर हो गई आपकी जुडिशियल रिव्यू की पावर। तो ये ये था आर्टिकल 13। अब हम बात करते हैं राइट टू इक्वलिटी, जो कि आर्टिकल 14 से आर्टिकल 18 के बीच में आता है।
तो आर्टिकल 14 कहता है कि equality before law and equal protection of law. तो देखिए इसमें दो कॉन्सेप्ट है, एक इक्वलिटी बिफोर लॉ की बात हो रही है और दूसरी बात हो रही है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ की। अब इक्वलिटी बिफोर लॉ जो है वो ब्रिटिश कॉन्सेप्ट है, ब्रिटिश ओरिजिन का है और ये नेगेटिव कॉन्सेप्ट है। नेगेटिव कॉन्सेप्ट क्यों है? क्योंकि इक्वलिटी बिफोर लॉ का मतलब हो गया कि लॉ के सामने सभी लोग इक्वल होंगे, ठीक है, सर्कमस्टेंसेस चाहे जो भी हों, पर्सन चाहे जो भी हो। अगर सपोज करिए कि एक जो है एक हेल्दी वेल्दी आदमी है, उसने अगर मर्डर किया, वहीं एक ऐसा जो हैंडीकैप पर्सन है अगर वो मर्डर करता है या उससे मर्डर हो जाता है, तो इसके अकॉर्डिंग जो इक्वलिटी बिफोर लॉ का जो कॉन्सेप्ट है उसके अकॉर्डिंग दोनों को सेम सज़ा दी जाएगी। लेकिन वहीं जब बात होगी इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉज की, तो उनके सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से, उनके कंडीशंस के हिसाब से उनको सज़ा दी जाएगी। इक्वलिटी बिफोर लॉ का जो कॉन्सेप्ट है वो रूल ऑफ लॉ के कॉन्सेप्ट के अंडर आता है और ए वी डाइसी जो कि एक ब्रिटिश जूरिस्ट थे, इनके द्वारा जो है ये कॉन्सेप्ट रूल ऑफ लॉ का जो कॉन्सेप्ट है वो दिया गया था। तो सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 14 को बताया है कि आर्टिकल 14 जो है वो हमारे संविधान का बेसिक फीचर है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक फीचर है आर्टिकल 14। देखिए जो ब्रिटिश का जो संविधान है और वहाँ पे जो लोगों को राइट्स दिए गए हैं वो राइट्स जो है वो कोर्ट के द्वारा डिफाइन किए गए हैं, ठीक है। वहाँ के जो अधिकार दिए गए हैं उनको वो कोर्ट्स के द्वारा डिफाइन किए गए हैं कि आपके पास ये राइट होंगे। लेकिन जो इंडिया का सिस्टम है यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन से लोगों को जो है राइट्स मिलते हैं, ठीक है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमको फंडामेंटल राइट प्रोवाइड करता है, ना कि कोई कोर्ट, ठीक है। कोर्ट क्या करती है, कोर्ट जो भी कॉन्स्टिट्यूशन है उसको इंटरप्रेट करने के लिए बैठी हुई है, ना कि लॉज लाने के लिए या राइट्स वगैरह बताने के लिए, ठीक है। वो केवल लॉज को इंटरप्रेट करने के लिए कोर्ट जो है वो काम करती है। लेकिन यहाँ जो ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन है वहाँ पे जो ये राइट्स दिए गए हैं, प्रोवाइड किए गए हैं, वो वहाँ के कोर्ट के द्वारा प्रोवाइड किए गए हैं। उसके बाद आर्टिकल 14 ये भी कहता है कि absence of any special privilege in favour of any person, किसी को भी जो है स्पेशल प्रिविलेज नहीं दिया जाएगा। Equal subjection of all person to the ordinary law of the land administered by the ordinary law court, यानी कोर्ट के सामने जब सब लोग जाएंगे तो चाहे वो कितना भी गरीब आदमी होगा या कितना भी अमीर आदमी होगा, कोई भी होगा, सभी पर्सन जो है कोर्ट के सामने, लॉ के सामने सभी लोग इक्वल होंगे। कोई भी पर्सन जो है लॉ के ऊपर नहीं होगा, ठीक है। हमारे संविधान के ऊपर कोई भी नहीं होगा, सभी लोग जो होंगे होंगे वो लॉ के अंडर ही होंगे। No person is above the law. उसके बाद जो सेकंड कॉन्सेप्ट है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ का, ये कॉन्सेप्ट लिया गया है अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से और ये एक पॉजिटिव कॉन्सेप्ट है। बात करेंगे क्यों ये पॉजिटिव है, क्योंकि यहाँ पे अगर मान लीजिए सर्कमस्टेंसेस इक्वल हैं, सपोज करिए कि जो जो फिजिकली हैंडीकैप व्यक्ति ने मर्डर किया था वो फिजिकली हैंडीकैप नहीं है, तो दोनों को वहाँ पे सज़ा जो है सेम मिलेगी। क्यों? क्योंकि दोनों जो है सेम है, जो सर्कमस्टेंसेस हैं दोनों के लिए वो सेम है, तो यहाँ पे दोनों का जो है इक्वल ट्रीटमेंट किया जाएगा, ठीक है। तो इक्वल सर्कमस्टेंसेस में इक्वल ट्रीटमेंट की बात जहाँ होती है वहाँ इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ होता है। तो सभी पर्सन पे जो है सेम लॉज का जो है सेम अप्लीकेशन होगा, जो लाइक हैं उनको उसी तरीके से ट्रीट किया जाना चाहिए, यानी जो सेम है उनको सेम तरीके से ट्रीट किया जाना चाहिए, कोई भी डिस्क्रिमिनेशन यानी भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। तो ये कॉन्सेप्ट है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ का, यानी सभी के अधिकारों की समान संरक्षण, सभी के अधिकारों का जो है समान संरक्षण किया जाना चाहिए। अब बात करते हैं कि इसका एक्सेप्शन क्या है। जो आर्टिकल 14 है जो इक्वलिटी की बात कर रहा है उसका एक्सेप्शन है। क्या एक्सेप्शन है? तो इक्वलिटी बिफोर लॉ जो है वो एब्सोल्यूट नहीं है, यानी कि कुछ लोग ऐसे हैं, कुछ पर्सनस ऐसे हैं जिनको ये स्पेशल प्रिविलेज दिया गया है, जैसे जैसे हमारे राष्ट्रपति हो गए, member of parliament, member of state legislature, foreign diplomats, ठीक है। तो ये लोग जो हैं कुछ इम्यूनिटीज़ इंजॉय करते हैं, इनको स्पेशल प्रिविलेज जो है दिया गया है। ये है राइट टू इक्वालिटी का एक्सेप्शन। नेक्स्ट हम बात करते हैं आर्टिकल 15 की। तो आर्टिकल 15 जो है प्रोहिबिट करता है कि सरकार जो है, स्टेट जो है वो भेदभाव नहीं करेगा। किस आधार पर नहीं करेगा? तो रिलीजन यानी धर्म के आधार पे, रेस के आधार पे, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ के आधार पे स्टेट जो है वो किसी के साथ कोई भी भेदभाव नहीं करेगा। लेकिन यहाँ एक वर्ड ध्यान दीजिएगा कि on the grounds only of, यहाँ जो वर्ड यूज़ किया गया है ओनली ऑफ, यानी religion, race, caste, sex, place of birth, इन चीज़ों के अलावा जो है स्टेट भेदभाव कर सकता है, ठीक है। रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ के अलावा, क्योंकि यहाँ ओनली ऑफ जो है ये वर्ड यूज़ किया गया है, इसके अलावा अगर और कोई चीज़ होगा तो उसमें स्टेट चाहेगा तो भेदभाव कर सकता है, ठीक है। तो word only connotes the discrimination on the other grounds is not prohibited, यानी अदर ग्राउंड्स पर अगर डिस्क्रिमिनेशन कर रहा है तो वो यहाँ पे प्रोहिबिटेड नहीं होगा। तो कोई भी सिटीजन है उसको प्रोहिबिट यानी मना नहीं किया सकता अगर कोई भी वो पब्लिक प्रॉपर्टी को यूज़ करता है, ठीक है, जो कि स्टेट के द्वारा फंड किया गया है, तो वहाँ पे किसी के साथ भी वहाँ भी भेदभाव नहीं होगा। तो पब्लिक प्लेस वाला जो प्रोविज़न है वो स्टेट के साथ साथ प्राइवेट इंडिविजुअल पे भी लागू होगा। अब आर्टिकल 15 के एक्सेप्शन की बात करते हैं। तो जो स्टेट है उसको, उसके पास ये पूरा अधिकार है कि वो जो एजुकेशनली बैकवर्ड सिटीजन्स हैं या जो सोशली और इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस हैं, जो वुमेन महिलाएं हैं, जो बच्चे हैं या जो एस सी एस टी हैं, जो भी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस हैं, तो इन सभी के लिए स्टेट क्या कर सकता है, कुछ स्पेशल प्रोविजंस यानी कुछ स्पेशल प्रावधान, कुछ स्पेशल जो है नियम बना सकता है, जैसे रिजर्वेशन है, ठीक है। तो कुछ स्पेशल प्रोविजंस जो है बना, स्टेट जो है वो बना सकता है, प्रोवाइड कर सकता है। यही आर्टिकल 15 का एक्सेप्शन है। अब बात करते हैं आर्टिकल 16 की। तो आर्टिकल 16 जो है वो पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में यानी सरकारी नौकरियों में जो है समानता के अधिकार देने की बात करता है, यानी सभी सिटीजन जो होंगे उनको नौकरियों में, सरकारी नौकरियों में जो है वो समान जो है अपॉर्चुनिटी दी जाएगी। किसी के साथ कोई भी भेदभाव जो है रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स या प्लेस ऑफ बर्थ या रेजिडेंस के आधार पर नहीं किया जाएगा। तो अब बात करते हैं एक्सेप्शन की। तो पार्लियामेंट जो है वो कुछ नियम लगा सकता है, जैसे मान लीजिए कि सरकारी नौकरियों में कि पर्टिकुलर स्टेट की से ही जो है भर्तियां की जाएंगी, केवल इस इस भर्ती में जो है इस स्टेट के लोग ही अप्लाई कर सकते हैं, तो ऐसा रूल बनाया जा सकता है, ये इसका एक एक्सेप्शन है। वहीं जो है पोस्ट या अपॉइंटमेंट वगैरह में रिजर्वेशन बैकवर्ड क्लासेस को दिया जा सकता है अगर वो एडिक्वेटली रिप्रेजेंटेड नहीं है तो, ठीक है, तो यहाँ पे उनको आरक्षण दिया जा सकता है।
उसके अलावा देखिए इसमें एक और नियम ऐड किया गया वन हंड्रेड थर्ड अमेंडमेंट दो हज़ार उन्नीस के द्वारा जो है ई डब्ल्यू एस को दस परसेंट आरक्षण दिया गया। तो ये भी जो है आर्टिकल सिक्सटीन का एक एक्सेप्शन है, ठीक है। दस परसेंट जो रिजर्वेशन है वो ई डब्ल्यू एस को दिया गया है वन हंड्रेड थर्ड अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा, जो कि दो हज़ार उन्नीस में हुआ था। उसके बाद आर्टिकल सेवनटीन है। आर्टिकल सेवनटीन जो है वो अनटचेबिलिटी को एबॉलिश करने की बात करता है, जो छुआछूत है उसको ख़त्म करने की बात करता है, उसकी प्रैक्टिस को जो है वो फॉरबिड करता है। लेकिन जो अनटचेबिलिटी ये वर्ड है ये हमारे संविधान में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी डिफाइन नहीं किया गया है, ठीक है। इस वर्ड को कहीं भी डिफाइन नहीं किया गया है। और सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि आर्टिकल सेवनटीन जो है वो स्टेट के साथ साथ प्राइवेट इंडिविजुअल्स के अगेंस्ट भी हमें मिला हुआ है। आर्टिकल एटीन बात करता है टाइटल्स के एबॉलिशन की, यानी जैसे पहले के लोग जो है महाराजा, अधिराज, राजा का जो टाइटल यूज़ करते थे उसको एबॉलिश करने की बात बात करता है। आर्टिकल एटीन कहता है कि state it prohibit the state from conferring any titles except a military और एकेडमिक डिस्टिंक्शन। तो मिलिट्री टाइटल्स या एकेडमिक डिस्टिंक्शन के अलावा जो है कोई भी टाइटल आप नहीं ले सकते हैं। लेकिन बाद में इसमें एक प्रावधान ऐड किया गया कि जैसे पद्मश्री, पद्म भूषण जो मिलता है वो भी यूज़ किया जा सकता है, तो वो भी इसका एक जो है एक्सेप्शन है। तो अगर मान लीजिए कि कोई सिटीज़न है और वो बाहर के देश से जो है टाइटल उसको एक्सेप्ट करना है, तो पहले उसको जो है अपने यहाँ से परमिशन लेनी पड़ेगी प्रेसिडेंट से, उसके बाद ही वो एक्सेप्ट कर सकता है। और अगर कोई फॉरेनर जो कि इंडिया में रह रहा हो और अपने स्टेट के अंदर काम कर रहा हो, अपने भारत सरकार के अंदर अगर वो काम कर रहा हो, तो वो भी बिना प्रेसिडेंट के कंसेंट के जो है कोई भी टाइटल नहीं ले सकता, ठीक है। तो कोई भी सिटीज़न या फॉरेनर अगर ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड किए हुए है इंडिया के अंदर, तो उसको जो है प्रेसिडेंट से परमिशन लेनी पड़ेगी, तभी उसको कोई जो टाइटल्स वगैरह हैं उसको लेने के लिए परमिशन दिया जाएगा। वहीं जो भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री वगैरह अवार्ड वगैरह हैं वो भी इसका एक्सेप्शन है। यहाँ पे लोग जो है इसको अवार्ड को यूज़ कर सकते हैं जो उनको दिया गया है। उसके बाद हम बात करते हैं right to freedom. Right to freedom जो है वो आर्टिकल नाइनटीन से आर्टिकल ट्वेंटी टू में आता है। पहले बात करेंगे आर्टिकल नाइनटीन के बारे में। तो देखिए आर्टिकल नाइनटीन हमको छः जो है फ्रीडम प्रोवाइड करता है। पहला है बोलने की स्वतंत्रता, ठीक है, freedom of speech and expression. उसके बाद बिना हथियारों के असेंबली, पीसफुल असेंबली करने की स्वतंत्रता हमको है, हम इकट्ठा हो सकते हैं कहीं भी बिना हथियारों के। तीसरा है कि हम एसोसिएशन या यूनियन वगैरह फॉर्म कर सकते हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ वगैरह फॉर्म कर सकते हैं। पूरे इंडिया के टेरिटरी में हम कहीं भी फ्रीली मूव कर सकते हैं, ये चौथा है, ठीक है। लेकिन इसमें भी, इसका भी एक्सेप्शन है कि अगर आपको नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में जाना है तो उसके लिए आपको I L P लगता है, यानी इनर लाइन परमिट। बिना इनर लाइन परमिट के आप जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है उस साइड नहीं जा सकते हैं। उसके बाद है, अब वैसे freedom of speech and expression ही है तो इसका एक्सेप्शन क्या होगा कि आप मान लीजिए ऐसा तो नहीं है कि बोलने का अधिकार है तो आप किसी को कुछ भी बोल देंगे, ठीक है, मतलब आप अपने अधिकार का यूज़ करके आप किसी को कुछ बोल दिए और उस पर्सन को तो बुरा लगा तो उसका भी तो राइट वायलेट हुआ ना, तो आप ये नहीं कर सकते।
Right to reside and settle in any part of the territory, ठीक है, ये पांचवा है कि कहीं भी हमको सेटल होने का अधिकार है। लेकिन वही बात कि जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं वहाँ आप सेटल नहीं हो सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे जो जनजातियाँ वगैरह रहती हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए जो है ये आईएलपी वाला जो कॉन्सेप्ट है वो बनाया गया है। आईएलपी यानी इनर लाइन परमिट होता है। Right to practice any profession, यानी किसी प्रोफेशन की प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब इसका मतलब ये नहीं कि कोई भी जाके जो है बंदूक बेचने लगे, बम बेचने लगे, ठीक है, ऐसा प्रोफेशन कर सकते हैं जो सही हो लीगल तरीके से, तो ये भी इसका एक एक्सेप्शन है। पहले जो है आर्टिकल 19 में कुल टोटल सिक्स की जगह सेवन राइट्स हुआ करते थे। इसमें राइट टू प्रॉपर्टी भी था जिसको डिलीट कर दिया गया फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट 1978 के थ्रू, ठीक है, राइट टू प्रॉपर्टी को जो इसमें से डिलीट कर दिया गया। तो स्टेट जो है रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगा सकता है। अगर जैसे मान लीजिए कि अगर सेक्शन वन वन फोर्टी फोर जो है लागू कर दिया जाता है तो लोग जो है इकट्ठा एक जगह नहीं हो सकते, ठीक है। सेक्शन जैसे कोविड के टाइम में जो है सेक्शन 144 लगा हुआ था, एक साथ कई लोग इकट्ठा नहीं हो सकते, तो हेल्थ सेफ्टी को देखते हुए और ह्यूमन लाइफ के खतरे को देखते हुए जो सेक्शन 144 है वो लगाया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं आर्टिकल 20 की। तो आर्टिकल 20 बात करता है protection in respect of conviction for offences. तो आर्टिकल 20 जो है वो हमको आर्बिट्री या एक्सेसिव पनिशमेंट के अगेंस्ट जो है वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। एक्सेसिव पनिशमेंट का मतलब ये हुआ कि जितना हम गलती नहीं किए थे उससे ज़्यादा हमको सज़ा दे दी गई, ठीक है, तो उसके अगेंस्ट जो है ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। तो इसमें मेनली जो है तीन प्रोविजंस आते हैं और ये राइट जो है वो सिटीजन्स और फॉरेनर्स या लीगल पर्सनस ये सबके लिए अवेलेबल है, ठीक है। तो इसमें तीन प्रोविजंस है। पहला है no ex post facto law, यानी कि कोई भी पर्सन जो है अगर मान लीजिए कि उसको नाइनटीन सेवेंटी में गिरफ्तार किया गया था, ठीक है, और उसको जो है नाइनटीन एटी में सज़ा दिया जा रहा, तो उस क्राइम की सज़ा नाइनटीन सेवेंटी में जो है मात्र दो साल थी, नाइनटीन एटी में यही बढ़ के जो है दस साल हो गई, ठीक है। क्राइम नाइनटीन सेवेंटी में हुआ था, अब नाइनटीन एटी में अब यहाँ सुनवाई हो रही थी तो इसको जो है सज़ा दी गई कितने साल की, दस साल की। तो ये चीज़ गलत है, क्यों? क्योंकि जब उसने क्राइम किया था तो उसकी सज़ा जो है उस टाइम दो साल थी, तो उसको ये दो साल वाला ही जो सज़ा होनी चाहिए, ठीक है। तो इसको बोलते हैं no ex post facto law, यानी उस टाइम में जो लॉ चल रहा था उसी लॉ के अकॉर्डिंग जो है आज उसको सज़ा दी जाएगी, क्योंकि क्राइम जो है वो उस टाइम हुआ था जब वो लॉ चल रहा था। तो और वहीं जो पेनाल्टी है वो भी उसी टाइम के हिसाब से उसको पेनाल्टी दी जाएगी, ना कि आज के हिसाब से उसको पेनाल्टी दी जाएगी। तो इसका एक्सेप्शन ये है कि ये जो no ex post facto law है ये सिर्फ क्रिमिनल लॉज के लिए जो है अप्लाई होता है, अगर सिविल मैटर्स है सिविल मैटर्स में ये काम नहीं करता। उसके बाद दूसरा है डबल जियोपार्डी, यानी कि एक ही क्राइम की सज़ा जो है एक आदमी को दो बार नहीं दी जा सकती। सपोज करिए बिहार में बिहार में जो है एक पर्सन ने एक क्राइम किया, ठीक है, अब उसके बाद उसी क्राइम की सज़ा उसको जो है यूपी में दोबारा दी गई, ठीक है, एक बार बिहार में सज़ा पाया ही, सेम क्राइम की सज़ा जो है उसको यूपी में दी गई, तो ऐसा नहीं हो सकता, नो डबल जियोपार्डी।
ठीक है, सेम ऑफेंस के लिए एक बार से अधिक सज़ा नहीं हो सकती। तो ये जो डबल जियोपार्डी के अगेंस्ट जो ये हमको प्रोटेक्शन दिया गया है, ये सिर्फ कोर्ट ऑफ लॉ के सामने या कोई जुडिशियल ट्राइब्यूनल होगा उसके सामने दिया गया है। कोई भी एडमिनिस्ट्रेटिव कोर्ट वगैरह के पास जो है आपको ये अधिकार नहीं मिलेगा डबल जियोपार्डी वाला। ये सिर्फ आपको कोर्ट दे सकता है या जुडिशियल ट्राइब्यूनल दे सकता है। उसके बाद तीसरा है कि नो सेल्फ इंक्रिमिनेशन, यानी कि किसी भी पर्सन को ये एक्यूज़ नहीं किया सकता कि तुम अपने खिलाफ जो है गवाही दो। ठीक है, ज़बरदस्ती किसी किसी को के खिलाफ जो है गवाही देने के लिए मजबूर नहीं किया सकता है। ठीक है, तो जो ये सेल्फ इंक्रिमिनेशन है ये ओरल एविडेंस और डॉक्यूमेंट्री एविडेंस की बात करता है कि आप अपने खिलाफ खुद एविडेंस लेके आइए या आप अपने खिलाफ खुद बोलिए। ठीक है, तो नो सेल्फ इंक्रिमिनेशन। लेकिन अगर मान लीजिए कि अगर फिंगरप्रिंट चाहिए या सिग्नेचर चाहिए या डीएनए चाहिए बॉडी का, तो इस ये सब एग्जामिन करने के लिए ब्लड चाहिए, तो इसके लिए आप मना नहीं कर सकते। हाँ, लेकिन आप अपने खिलाफ जो है कोई जो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस, जो दस्तावेज वगैरह हैं, कोई प्रूफ है, वो आप नहीं दे सकते। लेकिन बाकी ब्लड हो गया, ब्लड सैंपल हो गया, फिंगरप्रिंट वगैरह हो गए, हेयर सैंपल हो गया, डीएनए सैंपल हो गया, ये सब आपको देना पड़ेगा। और ये जो है सिर्फ क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स में काम करता है, ना कि सिविल प्रोसीडिंग्स में। ठीक है, सिर्फ क्रिमिनल प्रोसीडिंग में काम करेगा। तो ये जो थे ये आर्टिकल ट्वेंटी के कुछ लिमिटेशंस थे। नेक्स्ट हम बात करते हैं आर्टिकल 21 की। तो आर्टिकल 21 कहता है कि प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ और पर्सनल लिबर्टी। ठीक है, लाइफ और पर्सनल लिबर्टी के प्रोटेक्शन की बात करता है, यानी सभी को जो है सम्मान से जीवन जीने का अधिकार है। देखिए, ए के गोपालन केस हुआ 1950 में और इसमें सुप्रीम कोर्ट ने जो है बहुत इसको नैरो इंटरप्रेट किया आर्टिकल 21 को और कहा कि जो आर्टिकल 21 का जो ये अधिकार है ये सिर्फ एग्जीक्यूटिव के एक्शन के अगेंस्ट आपको अवेलेबल है, न कि लेजिस्लेटिव एक्शन के अगेंस्ट। ठीक है, तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ए के गोपालन केस में कहा गया 1950 में कि आर्टिकल 21 आपको सिर्फ एग्जीक्यूटिव एक्शंस के अगेंस्ट में अवेलेबल है, लेजिस्लेटिव एक्शन के अगेंस्ट में अवेलेबल नहीं है। तो बहुत ही नैरो जो है इंटरप्रेट किया गया है यहाँ आर्टिकल 21 को। उसके बाद मेनका गांधी केस हुआ 1978 का, इसको जो है पासपोर्ट केस भी बोलते हैं, पासपोर्ट केस बोलते हैं क्योंकि मेनका गांधी को जो है विदेश जाने से जो है रोक दिया गया था, उनका पासपोर्ट जो है जब्त कर लिया गया था। तो फॉरेन जाना, फॉरेन ट्रैवल करना भी एक Fundamental Right है आर्टिकल 21 के अंदर, ये जजमेंट दिया गया सुप्रीम कोर्ट ने जो है मेनका गांधी केस में। तो आर्टिकल 21 को यहाँ बहुत वाइडर जो है इंटरप्रेट किया गया और कहा गया कि एग्जीक्यूटिव एक्शन के साथ साथ लेजिस्लेटिव एक्शंस के अगेंस्ट भी ये राइट जो है वो अवेलेबल है। राइट टू लाइफ का मतलब ये नहीं होता सिर्फ कि एक मियर सर्वाइवल या जो हम केवल एक जीवन जी रहे हैं, बल्कि ह्यूमन डिग्निटी यानी पूरे सम्मान के साथ जीवन जीने का अधिकार हमको देता है आर्टिकल 21। और राइट टू मैरी ये भी आर्टिकल 21 के अंदर ही आता है। राइट टू प्राइवेसी ये भी आर्टिकल 21 के अंदर में ही आता है। ठीक है, तो राइट टू प्राइवेसी जो है वो भी पार्ट है किसका, right to life and personal liberty का।
नेक्स्ट हम बात करते हैं आर्टिकल 21 ए, जो बात करता है राइट टू एजुकेशन की, शिक्षा का अधिकार जो है सबको है। तो 86 अमेंडमेंट के द्वारा जो है इसको संविधान में ऐड किया गया था, ठीक है। 86 अमेंडमेंट 2002 में हुआ और उसी के थ्रू आर्टिकल 21 ए को कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया गया। और ये कहता है कि 6 से 14 साल के बच्चों को जो है फ्री और कंपलसरी एजुकेशन प्रोवाइड किया जाएगा। सभी बच्चों को फ्री और कंपलसरी एजुकेशन जिनकी उम्र जो है 6 से 14 साल है। और इसी अमेंडमेंट के थ्रू डीपीएसपी में आर्टिकल 14 ऐड किया गया और फंडामेंटल ड्यूटीज़ आर्टिकल 51 ए ऐड किया गया। नेक्स्ट है आर्टिकल 22। तो आर्टिकल 22 प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है अरेस्ट और डिटेंशन, ठीक है। अगर गिरफ्तारी किसी की हो जाती है या किसी को डिटेन कर लिया जाता है, नज़रबंद कर दिया जाता है, तो उसके अगेंस्ट आर्टिकल 22 जो है वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। तो आर्टिकल 22 जो है वो प्यूनिटिव डिटेंशन और प्रिवेंटिव डिटेंशन दोनों के अगेंस्ट प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। प्यूनिटिव क्या है? तो प्यूनिटिव ये है कि अगर मान लीजिए क्राइम जो है वो हो चुका है, उसके बाद आपको पकड़ा गया, गिरफ्तार किया गया, उसको बोलते हैं प्यूनिटिव डिटेंशन। और जो ये वर्ड है प्रिवेंटिव डिटेंशन, तो इसका मतलब ये हुआ कि क्राइम होने से पहले ही किसी को गिरफ्तार कर लेना कि ये पर्सन जो है, ये आदमी जो है आगे चल के क्राइम करेगा या ये आदमी कल क्राइम करने वाला है, कल किसी को मारने वाला है या कुछ करने वाला है, तो पहले ही गिरफ्तार कर लिया जाता है, उसको बोलते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन। तो जो प्यूनिटिव डिटेंशन है ये इसमें ट्रायल वगैरह होगा, कोर्ट के सामने आप जाएंगे, उसके बाद आपको सज़ा दी जाएगी। लेकिन वहीं प्रिवेंटिव डिटेंशन में क्या किया जाता है कि पहले ही जो है बिना ट्रायल वगैरह के ही आपको गिरफ्तार लिया जाता है। आर्टिकल 22 आपको गारंटी प्रोवाइड करता है कि अगर आपको गिरफ्तार किया जाएगा तो आपको बताया जाएगा कि आपको गिरफ्तार किस क्राइम के लिए किया गया है, क्यों किया गया है, ग्राउंड ऑफ अरेस्ट क्या है, ये आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। उसके अलावा आपको कंसल्ट करने का पूरा अधिकार है, आप एक लॉयर अपना कर सकते हैं और वो आपका केस लड़ेगा, ये पूरा पूरा राइट आपको आर्टिकल 22 देता है। उसके अलावा 24 घंटे के अंदर आपको मजिस्ट्रेट के सामने पुलिस पेश करेगी, ये भी राइट जो है आर्टिकल 22 प्रोवाइड करता है। 24 घंटे के अगर ऊपर है तो बिना मजिस्ट्रेट के अथॉरिटी के डिटेन आपको नहीं किया सकता, गिरफ्तार नहीं किया सकता। 24 घंटे से ज़्यादा जो है आपको थाने में नहीं रखा जा सकता है बिना मजिस्ट्रेट के परमिशन के। ये राइट जो है ये एनिमी एलियन को नहीं मिला हुआ है। तो एनिमी एलियन को नहीं मिला हुआ है यानी एनिमी एलियन, एनिमी एलियन क्या होता है, जैसे मान लीजिए जैसे कसाब पाकिस्तान से आया था यहाँ पे, तो वो एनिमी एलियन हो जाएगा। अब बात करते हैं कि प्रिवेंटिव डिटेंशन के अगेंस्ट जो है क्या क्या सेफ गार्ड जो है वो हमें मिले हुए हैं। तो अगर जो डिटेंशन है वो अगर 3 महीने से ऊपर होता है, ठीक है, तो इसको रिफ़र कर दिया जाएगा एडवाइजरी बोर्ड के पास, और उस एडवाइजरी बोर्ड में एक हाई कोर्ट जज एज ए मेंबर होने चाहिए, तो उस बोर्ड में जो है आपको रेफ़र कर दिया जाएगा। और डिटेंशन जो है आगे कंटिन्यू तभी होगा जब एडवाइजरी बोर्ड कंसीडर करती है कि ठीक है इनको फर्दर डिटेन किया जाए, ठीक है, मतलब पूरा अच्छे से जब सबूत वगैरह मिल जाएगा जांच करने के बाद, तब फर्दर जो है आपका डिटेंशन जो है वो बढ़ा दिया जाएगा। और जो ग्राउंड ऑफ डिटेंशन है कि आपको क्यों गिरफ्तार किया गया है, किस रीज़न से किया गया है, वो आपको बताया जाएगा। उस आदमी के पास जिसको गिरफ्तार किया गया है उसके पास यह पूरा पूरा अधिकार होगा कि वो अपना रिप्रेजेंटेशन जो है इस ऑर्डर के अगेंस्ट में रख सकता है। तो ये है आर्टिकल 22। नेक्स्ट हम बात करते हैं राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, जो कि आर्टिकल 23 और 24 है।
तो आर्टिकल 23 बोलता है prohibition of human traffic and forced labour, यानी ह्यूमन ट्रैफिकिंग और फोर्स्ड लेबर की प्रोहिबिशन की बात करता है। ये राइट जो है सिटीजन्स के साथ साथ नॉन सिटीजन्स को भी मिले हुए हैं, यानी जो विदेशी हैं उनको भी ये अधिकार मिले हुए हैं और ये अधिकार स्टेट के साथ साथ जो है प्राइवेट पर्सन के अगेंस्ट भी हमें मिले हुए हैं। आर्टिकल 23 की बात करें, एक्सेप्शन क्या है इसका, तो देखिए स्टेट कंपलसरी सर्विस जो है वो लगा सकता है, यानी मान लीजिए कभी किसी और देश के साथ अगर युद्ध होता है और अगर सैनिकों की कमी पड़ती है तो वहाँ आपको जो है लड़ने जाना पड़ सकता है अगर स्टेट ऐसा लॉ बना दे तो, ठीक है। तो ये इसका एक्सेप्शन है आर्टिकल 23 का। उसके बाद आर्टिकल 24 बात करता है prohibition of employment of children in factories, यानी जो ऐसी फैक्ट्रीज़ है जहाँ पे हज़ार्डस केमिकल्स या जहाँ पे हज़ार्डस एक्टिविटीज़ होती हैं, ऐसे फैक्ट्रीज़ में जो छोटे बच्चे हैं जिनकी उम्र 14 साल से कम है उनको नहीं रखा जाएगा, उनको एम्प्लॉयमेंट वहाँ पे नहीं दी जाएगी, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो छोटे मोटे काम वो करते हैं, जैसे कोई भी छोटे से हार्मलेस काम, जैसे चाय की दुकान पे कोई काम कर रहा है या किसी और छोटी मोटी दुकान पे काम कर रहा है, तो ऐसे काम से उनको नहीं रोका जाएगा, अपने मन से स्वेच्छा से वो काम वहाँ कर सकते हैं, उसके लिए कोई प्रोहिबिशन नहीं है। लेकिन जो ऐसे फैक्ट्रीज़ हैं जहाँ पे कोई केमिकल्स का काम है या और भी कुछ कुछ ऐसे ख़तरनाक वहाँ पे वर्क वर्क हो रहे हैं जो बच्चों के लिए हार्मफुल हैं, तो उसका एम्प्लॉयमेंट को जो है प्रोहिबिट करने की बात करता है आर्टिकल 24। उसके बाद है right to freedom of religion, article 25 से 28 के बीच में आता है। आर्टिकल 25 कहता है freedom of conscience and free profession, practice and propagation of religion, यानी कि ये देखिए ये ये तो पहले इंडिविजुअल का राइट है, ठीक है, ये आपको ये राइट मिला हुआ है 25 और इसके तहत आप किसी भी धर्म का पालन कर सकते हैं, ठीक है, अपने धर्म, एक धर्म से दूसरे धर्म में जो है आप अपना धर्म चेंज कर सकते हैं, या तो आप जो है नास्तिक रह सकते हैं, आप किसी भी धर्म को धर्म को जो है फॉलो मत करिए, तो आपको पूरी आज़ादी है, आपको जो करना है वो आप कर सकते हैं और स्टेट जो है इसके बीच में इंटरफेयर नहीं करेगा। It says that all person are equally entitled to freedom of conscience and the right to freely profess, practice and propagate any religion, ठीक है, तो कोई भी रिलीजन प्रोफेस कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं और चेंज कर सकते हैं। लेकिन इस राइट का मतलब ये नहीं हुआ कि किसी को ज़बरदस्ती जो है एक रिलीजन से दूसरे रिलीजन में जो है कन्वर्ट करवाया जाए, ठीक है, तो ये इसका जो है एक्सेप्शन है। उसके बाद आर्टिकल 26 बात करता है freedom to manage religious affairs. तो ये जो ये जो अधिकार है ये ग्रुप का अधिकार है, ये एक ग्रुप का अधिकार है। वहीं जो आर्टिकल 25 था ये एक पर्सन इंडिविजुअल का अधिकार था। तो आर्टिकल 26 कहता है कि रिलीजियस जो अभी अफेयर्स होंगे, यानी आपके धर्म से संबंधित जो भी अफेयर्स किए जाएंगे तो उसमें आप बिल्कुल अपना योगदान जो है दे सकते हैं, उसको मैनेज कर सकते हैं। जैसे right to establish and maintain institution for religious and charitable purpose, जो चैरिटी वगैरह जो है लिए जाते हैं वो, right to manage its own affairs in matter of religion, right to own and acquire movable and immovable property, right to administer such property in accordance with the law, ठीक है। तो अपने धर्म के लिए जो है आप प्रॉपर्टी वगैरह खरीद सकते हैं और उसके प्रचार प्रसार के लिए वहाँ जैसे मंदिर बनवा सकते हैं और चंदा वगैरह जो है इकट्ठा कर सकते हैं, इसका पूरा पूरा आपको अधिकार है, ठीक है। तो ये राइट हो गया एक ग्रुप का राइट। उसके बाद आर्टिकल 27 बात करता है freedom from taxation for promotion of religion.
यानी स्टेट गवर्नमेंट जो है वो आपसे एक पर्टिकुलर रिलीजन को प्रमोट करने के लिए आपसे टैक्सेस नहीं ले सकती, आपसे पैसे नहीं वसूल सकती है कि फला रिलीजन को जो है प्रमोट करना है हमको, आप जो है इतने पैसे देंगे। प्रमोशन के लिए जो है टैक्सेस वगैरह नहीं लगाए जा सकते हैं। और स्टेट जो भी पब्लिक मनी है जो कि टैक्स के थ्रू कलेक्ट किया गया है उसको एक पर्टिकुलर रिलीजन के मेंटेनेंस में नहीं लगा सकती है। तो टैक्स नहीं लिया सकता, लेकिन कुछ फ़ी जो है स्टेट के द्वारा चार्ज किया जा सकता है, ये इसका एक्सेप्शन है, ठीक है। टैक्स आपसे स्टेट नहीं लेगी, लेकिन कुछ फीस वगैरह चार्ज किया जा सकता है। उसके बाद आर्टिकल 28 कहता है freedom from attending religious instructions, यानी जो भी रिलीजियस इंस्ट्रक्शन है उसको अटेंड करने का पूरा पूरा अधिकार है आपको। देखिए ऐसा कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जिसको स्टेट फंड कर रहा हो वहाँ कोई भी आपको धार्मिक बातें नहीं पढ़ाई जाएंगी, ठीक है। अगर वहाँ पे स्टेट अगर फंड कर रहा हो, उसको पैसा दे रहा हो किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में, तो वहाँ पे आपको कोई भी धार्मिक बातें नहीं पढ़ाई जाएंगी किसी एक पर्टिकुलर धर्म की। लेकिन अगर वहीं कोई भी ऐसा इंस्टीट्यूशन है जिस पे उस स्टेट का कंट्रोल नहीं है, स्टेट उसको पैसा नहीं दे रहा है, तो वहाँ पे जो है रिलीजियस इंस्ट्रक्शन आपको दिए जा सकते हैं, धार्मिक बातें जो हैं एक पर्टिकुलर धर्म की बताई जा सकती हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स की। तो कल्चरल एजुकेशनल राइट्स आर्टिकल 20 और 30 में। आर्टिकल 20 के 29 कहता है protection of interest of minorities, minorities के इंटरेस्ट के प्रोटेक्शन की बात करता है आर्टिकल 29। तो इंडिया का कोई भी सिटीज़न ऐसा जिसके जिसका कुछ अलग टाइप का लैंग्वेज हो, स्क्रिप्ट हो या कुछ स्पेशल जो उसका कल्चर हो, तो ऐसे लोगों के कल्चर को प्रोटेक्ट करने की बात करता है आर्टिकल 29। तो ये राइट जो है चाहे वो माइनॉरिटीज़ होंगे चाहे मेजॉरिटी में होंगे, सभी के कल्चर को प्रोटेक्ट करने की बात करता है। आर्टिकल 30 जो है वो माइनॉरिटीज़ को अधिकार देता है कि वो अपना जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है उसको इस्टेब्लिश कर सकते हैं और साथ ही साथ उसको चला भी सकते हैं, उसको एडमिनिस्टर भी कर सकते हैं। तो सभी माइनॉरिटीज़ के पास ये राइट है कि वो कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो है उसको इस्टेब्लिश कर सकते हैं और उसको एडमिनिस्टर कर सकते हैं। और अगर मान लीजिए इन फ्यूचर कभी भी जो है अगर स्टेट उस इंस्टीट्यूशन को एक्वायर करती है, उसकी उनकी प्रॉपर्टी को अगर एक्वायर करती है, तो एक फिक्स्ड कंपनसेशन अमाउंट जो है वो जो है उनको देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के थ्रू जो है इसको ऐड किया गया था आर्टिकल 30 में। और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी जो ये माइनॉरिटी टर्म है इसको डिफाइन नहीं किया गया है, माइनॉरिटी टर्म को जो है कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी डिफाइन नहीं किया गया है। तो अब बात करते हैं राइट टू प्रॉपर्टी और कुछ ऐसे लॉज की जो हमारे राइट्स पे, Fundamental Rights पे जो है रिस्ट्रिक्शन लगाने का काम करते हैं। आर्टिकल 31 देखिए, तो देखिए जो राइट टू प्रॉपर्टी था वो पहले एक Fundamental Right था, लेकिन फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट हुआ 1978 में और राइट टू प्रॉपर्टी को डिलीट कर दिया गया। तो 19 क्लॉज 1 क्लॉज एफ में आता था right to acquire, held, hold and dispose of property. तो इस और इसको जो है आर्टिकल 300 ए में जो है शिफ्ट कर दिया गया, ठीक है। तो चौवालीसवां संशोधन हुआ संविधान में 1978 में, इसके थ्रू जो है आर्टिकल 31 को जो है डिलीट किया गया और नाइनटीन वन एफ को डिलीट किया गया और राइट टू प्रॉपर्टी को आर्टिकल 300 ए में जो है रख दिया गया एज अ लीगल राइट। तो ये जो है अब एक लीगल राइट है, ना कि Fundamental Right है।
तो पहले जब ये फंडामेंटल राइट था तो पर्सन जो है डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट जा सकता था, लेकिन अब ये, ये जो है लीगल राइट हो गया है, तो वो डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकता। अगर बात करें क्या है फंडामेंटल राइट या कुछ एक्सेप्शन, तो आर्टिकल 31 ए, 31 बी और 31 सी, ये तीनों जो हैं वो फंडामेंटल राइट्स के जो हैं वो एक्सेप्शन हैं। तो आर्टिकल 31 ए कहता है कि अगर कोई भी एग्रीकल्चर रिफॉर्म, इंडस्ट्री बनानी है या कॉमर्स रिलेटेड कोई पर्पज़ होगा तो स्टेट जो है लैंड एक्वायर कर सकता है, स्टेट आपका पर्सनल लैंड एक्वायर कर सकता है और आप ये नहीं कह सकते कि मेरा राइट जो है वॉयलेट हो रहा है। तो ये एक्सेप्शन है, ठीक है। उसके बाद दूसरा है कि नाइन्थ स्केड्यूल में कोई भी लॉ अगर बनाया जाता है, ठीक है, कोई भी लॉ मान लीजिए पार्लियामेंट बनाया और उसको कहा कि अब से ये नाइन्थ स्केड्यूल में रहेगा, तो उसको आप कोर्ट में चैलेंज नहीं कर सकते कि मेरा फंडामेंटल राइट वॉयलेट हो रहा हो, ठीक है, कि मेरा फंडामेंटल राइट जो है वो वायलेट हो रहा है। लेकिन बाद में जब I R Kolho case हुआ 2007 में, तो उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये सरासर जो है, जो हमारा बेसिक स्ट्रक्चर है उसका वॉयलेशन है, तो आप ऐसा नहीं कर सकते, आप किसी पर भी ब्लैंकेट इम्यूनिटी नहीं रख सकते हैं। तो अब से अभी अब ये है कि अगर मान लीजिए कि शेड्यूल जो 9 है उसमें कोई भी लॉ अगर पार्लियामेंट बनाता है और उसको इसमें रख दिया, अगर वो आपके फंडामेंटल राइट को वॉयलेट कर रहा है तो उसको नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाएगा, लेकिन अगर वॉयलेट नहीं कर रहा है तो वो ब्लैंकेट इम्यूनिटी जो है वो एक तरह से उस पर बनी रहेगी। लेकिन पूरी ब्लैंकेट इम्यूनिटी नहीं है, क्योंकि अगर वो बेसिक स्ट्रक्चर को वॉयलेट करेगा तो उसको ख़त्म कर दिया जाएगा, सुप्रीम कोर्ट द्वारा नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो 31 बी भी जो है वो क्या है, एक एक्सेप्शन है फंडामेंटल राइट्स का। आर्टिकल 31 सी, अब देखिए थोड़ा इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि अगर डीपीएसपी के आर्टिकल 39 बी और 39 सी को इम्प्लीमेंट करना है, देखिए डीपीएसपी क्या है, तो डीपीएसपी है directive principles of state policy, ठीक है, यानी कि जो स्टेट है स्टेट को एक गाइडेंस दिया गया है, ठीक है, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं, ऐसे प्रिंसिपल्स जो स्टेट को क्या कर रहे हैं, गाइड कर रहे हैं कि आप कोई भी अगर लॉ बनाते हैं तो इस इन बातों को ध्यान में रख के बनाइए। तो डीपीएसपी जो है एक तरह से एक गाइडेंस है कि स्टेट जो भी नियम कानून बना रही है तो डीपीएसपी को ध्यान में रखते हुए बनाए, ठीक है, एक मोरल ऑब्लिगेशन है, ना कि लीगल ऑब्लिगेशन है। तो अगर डीपीएसपी का जो आर्टिकल 39 बी है और 39 सी है, अगर इसको लागू किया जा रहा है और इसको लागू करने की वजह से आपके फंडामेंटल राइट का वायलेशन हो रहा हो तो उसको वायलेशन नहीं माना जाएगा, ठीक है। तो आर्टिकल 39 बी और सी मान लीजिए इनको जो है सरकार लागू कर रही है और उसको लागू करने की वजह से आपका जो फंडामेंटल राइट है वो वायलेट हो रहा हो तो उसको वायलेशन नहीं माना जाएगा। तो आर्टिकल 31 ए, 31 बी और 31 सी ये जो है फंडामेंटल राइट का एक एक्सेप्शन है, ठीक है। इन तीनों की वजह से अगर राइट वायलेट हो रहा हो तो उसको वायलेशन नहीं माना जाएगा। बात करते हैं आर्टिकल 32 की। तो देखिए article 32 right to constitutional remedies की बात करता है और आर्टिकल 32 कहा गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि ये हमारा जो है बेसिक फीचर है हमारे संविधान का। पार्लियामेंट जो है वो किसी भी कोर्ट को एम्पावर कर सकती है रिट्स, ऑर्डर या डायरेक्शन इशू करने के लिए। पार्लियामेंट के पास ये अधिकार है कि वो किसी भी कोर्ट को डायरेक्शन, ऑर्डर या रिट इशू करने के लिए जो है वो पावर दे सकती है।
President can suspend the right to move to any court for fundamental right during national emergency. तो आर्टिकल 359 कहता है कि प्रेसिडेंट जो है वो सस्पेंड कर सकते हैं, जो हमारे कोर्ट में जाने का जो अधिकार है उसको ख़त्म कर, सस्पेंड कर सकते हैं। कब? नेशनल इमरजेंसी के टाइम में, ठीक है, नेशनल इमरजेंसी के टाइम में इसको ख़त्म किया जा सकता है। तो आर्टिकल 32 क्या है, वो फंडामेंटल जो हमारे राइट्स हैं उनको इन्फोर्स करने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। जब भी राइट का वॉयलेशन होगा, सुप्रीम कोर्ट जाना है तो किस आर्टिकल के अंडर जाना है, 32 के अंदर जाना है। आर्टिकल 2 जो है वो Fundamental Rights को इन्फोर्स करने के लिए बनाया गया है। बी आर अंबेडकर जी ने इसलिए आर्टिकल 32 को कहा था heart and soul of the constitution, ठीक है, heart and soul of the constitution है आर्टिकल 32। किसके द्वारा कहा गया था? तो बी आर अंबेडकर जी के द्वारा। अब हम बात करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट का जो है रोल क्या है आर्टिकल 32 को लेकर के। तो सुप्रीम कोर्ट जो है आर्टिकल 32 के अंदर रिट इशू कर सकता है, लेकिन बात यह है कि जो सुप्रीम कोर्ट है वो सिर्फ फंडामेंटल राइट का जब वायलेशन होगा तो इशू कर सकता है। मतलब फंडामेंटल राइट वायलेट, वायलेट हुआ तब आर्टिकल 32 के अंदर सुप्रीम कोर्ट रिट इशू करेगा, लेकिन हाई कोर्ट रिट इशू कर सकता है, फंडामेंटल राइट का वायलेशन होगा तब भी कर सकता है, या बाकी जो अदर राइट्स हैं, लीगल राइट्स हैं या और भी कोई राइट्स हैं, उनके वायलेशन पे भी इशू कर सकता है। तो इस मामले में हाई रिट इशू करने के मामले में हाई कोर्ट की पावर सुप्रीम कोर्ट से ज़्यादा है, क्योंकि फंडामेंटल राइट के वायलेशन में तो हाई कोर्ट रिट इशू करेगा ही और साथ ही साथ अदर राइट्स का वायलेशन होगा तब भी कर सकता है, लेकिन अदर राइट के वायलेशन में सुप्रीम कोर्ट इशू नहीं कर सकता। तो हाई कोर्ट जो है रिट इशू करता है आर्टिकल 226 के अंडर में और सुप्रीम कोर्ट करता है आर्टिकल 32 के अंडर में, ठीक है। तो जो रिट जुरिडिक्शन है वो यहाँ पे पावर जो है सुप्रीम कोर्ट के पास कम है और इसकी जो है थोड़ी वाइडर पावर है हाई कोर्ट की। सुप्रीम कोर्ट जो है वो रिट इशू कर सकता है किसी भी बॉडी के अगेंस्ट, ठीक है, पूरे कंट्री में कहीं भी रिट इशू कर सकता है, लेकिन हाई कोर्ट वहीं पे जो उस इसकी जो टेरिटरी होगी हाई कोर्ट की जो स्टेट होगा उसी स्टेट में इशू कर सकता है। आर्टिकल 32 खुद एक फंडामेंटल राइट है, इसीलिए सुप्रीम कोर्ट खुद मना नहीं कर सकता कि हम रिट इशू नहीं करेंगे, लेकिन आर्टिकल 226 एक फंडामेंटल राइट नहीं है, इसीलिए हाई कोर्ट बिल्कुल मना कर सकता है कि हम रिट इशू नहीं करेंगे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट नहीं मना कर सकता इस चीज़ को। तो टोटल 5 तरह के रिट्स होते हैं। पहला है हैबियस कॉर्पस, दूसरा है मैंडमस, तीसरा है प्रोहिबिशन, चौथा है सर्शियोरी और पांचवा है क्यो वारंटो। हैबियस कॉर्पस का मतलब होता है कि टू हैव द बॉडी, यानी बॉडी को प्रोड्यूस करो। ये ऑर्डर जो है वो कोर्ट के द्वारा इशू किया जाता है। अगर मान लीजिए किसी पर्सन को डिटेन कर लिया गया है, गिरफ्तार कर लिया गया है, तो कोर्ट अपने सामने उस पर्सन को बुला सकती है और रिट इशू करेगी कौन सा, तो हैबियस कॉर्पस इशू करेगी और कहेगी कि उस पर्सन को लेके आइए। उसके बाद मैंडेमस जो है उसका मतलब होता है वी कमांड। ये जो है इशू किया जाता है कोर्ट के द्वारा अगर कोई पब्लिक ऑफिशियल है वो अपनी ड्यूटी जो है परफॉर्म नहीं कर रहा है, तो उस ड्यूटी को परफॉर्म करवाने के लिए मैंडेमस यानी वी कमांड।
ये जो है आपको काम करना है, तो इसलिए ये जो है इशू किया जाता है मैंडमस। उसके बाद प्रोहिबिशन, प्रोहिबिशन का मतलब होता है फॉरबिट, यानी कि जो भी हायर, जो हायर कोर्ट होगा यानी जो सुप्रीम कोर्ट है वो क्या करेगा, लोअर कोर्ट को इशू करेगा ये रिट, और जो भी केस चल रहा होगा उसको अपने पास ट्रांसफ़र कर लेगा। उसी तरीके सर्शियोरी है, यानी टू बी सर्टिफाइड और टू बी इन्फॉर्म्ड, ये हायर सुप्रीम कोर्ट द्वारा इशू किया जाता है लोअर कोर्ट्स को, और ट्राइब्यूनल्स वगैरह को भी इशू किया जाता है। ठीक है, अगर मान लीजिए बहुत टाइम से कोई केस वगैरह पेंडिंग चल रहा है तो सर्शियोरी इशू किया जा सकता है। उसके बाद क्यो वारंटो का मतलब हुआ बाई व्हाट अथॉरिटी, किस अथॉरिटी से, issued by the court to inquire into the legality of claim of a person to a public office, यानी कोई पब्लिक ऑफिस में अगर कोई पर्सन बैठा हुआ है तो किस अथॉरिटी से, किस लीगैलिटी से वो बैठा हुआ है, ये पूछा जा सकता है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा through the writ quo warranto के थ्रू। अब बात करें हैबियस कॉर्पस कब इशू किया जा सकता है, तो ये इशू किया जा सकता है किसी भी प्राइवेट इंडिविजुअल या पब्लिक अथॉरिटीज़ के अगेंस्ट में इशू किया जा सकता है। वहीं जो मैंडमस है वो किसी भी पब्लिक बॉडी, कॉरपोरेशन या कोई भी जो इंफीरियर कोर्ट होगा, ट्राइब्यूनल होगा, उसके अगेंस्ट इशू किया जा सकता है। वहीं जो प्रोहिबिशन है वो इशू किया जा सकता है against judicial and quasi judicial authorities. और जो सर्शियोरी है वो इशू किया जाएगा एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी या क्वासी जुडिशियल या जुडिशियल अथॉरिटी के अगेंस्ट में। और जो क्यो वारंटो है वो इशू किया जाएगा कोई भी जो पब्लिक ऑफिसर है उसके अगेंस्ट में इशू किया जा सकता है। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं आर्टिकल 33 की। तो देखिए आर्टिकल 33 कहता है कि पार्लियामेंट जो है वो armed forces, paramilitary forces, police forces और इंटेलिजेंस जो एजेंसीज़ हैं उनके राइट को, उनके मौलिक अधिकार को रिस्ट्रिक्ट कर सकता है, रोक सकता है। ठीक है, ऐसा क्यों करता है? ताकि उनके बीच जो है एक पब्लिक ऑर्डर मेंटेन रहे, एक जो डिसिप्लिन जो है वो मेंटेन रहे। तो आर्टिकल 33 जो है वो आर्म्ड फोर्सेस और पैरामिलिट्री फोर्सेस के ऊपर जो है रिस्ट्रिक्शन लगाता है। ठीक है, उसके बाद आर्टिकल 34 बात करता है मार्शल लॉ की, यानी कि जब भी मार्शल लॉ अगर कहीं भी लगाया जाएगा एरिया में तो वहाँ पे Fundamental Rights को ख़त्म कर दिया जाएगा, रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाएगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने एक बार जो है अपने जजमेंट में कहा कि जब भी मार्शल लॉ अगर लगता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो रिट हैबियस कॉर्पस है वो ख़त्म हो जाए। हैबियस कॉर्पस रिट ख़त्म नहीं होगा क्योंकि ये जो है वो बेसिक फीचर है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का। उसके बाद आर्टिकल 35, आर्टिकल 35 कहता है कि जो लॉज बनाने की जो पावर है, यानी Fundamental Rights को इफेक्ट में लाने के लिए अगर कोई लॉ बनाना है तो वो लॉ सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट के पास होगा, ना ही किसी स्टेट लेजिस्लेचर के पास होगा। ठीक है, आर्टिकल 35 से कहता है कि अगर पार्लियामेंट जो है वो Fundamental Rights को इफेक्ट में लाने के लिए कोई भी लॉ बना सकती है और ऐसे लॉ स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा नहीं बनाए जा सकते। तो ये कुछ लीगल राइट्स भी हैं, उनकी बात करते हैं। तो आर्टिकल 265 पार्ट 12 में है, no tax shall be levied or collected except by the authority of law.
आर्टिकल 300 ए बात करता है no person shall be deprived of his property save by the authority of law. इसीलिए जब किसी को अपने प्रॉपर्टी से, से जब कोई सरकार जो है वो ज़मीन एक्वायर कर लेती है तो बाद में उसको जो है कंपनसेशन भी दिया जाता है उस ज़मीन के लिए, ठीक है, तो उसी के अंदर दिया जाता है। Article 301 trade commerce and intercourse throughout the territory of the India shall be free, ठीक है, तो आप कहीं भी ट्रेडिंग वगैरह कर सकते हैं, व्यापार कर सकते हैं, उसके लिए आपको कोई भी चार्ज देने की ज़रूरत नहीं है। आर्टिकल 326 एडल्ट सफरेज यानी राइट टू वोट की बात करता है, वोट देने का जो अधिकार है आर्टिकल 322 के अंदर में एक एक जो है लीगल राइट है। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों डीपीएसपी यानी directive principles of state policy. इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you and thanks for watching.